हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ भी होंगे अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत छः हज़ार रुपया का लाभ लेते हैं तो आप सभी किसानों के लिए एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत तेरहवीं किस्त में बहुत सारे किसानों को छांटा गया है, तो उन सभी किसानों के लिए Rejected List जारी कर दिया गया है जितने किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लिस्ट से हटाया गया है। अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका इस लिस्ट में नाम आया है या फिर नहीं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल से कैसे चेक करेंगे कि आपका इस लिस्ट में नाम आया है या फिर नहीं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद सिंपली टाइप बॉक्स में टाइप करेंगे डीबीटी एग्रीकल्चर। इतना लिखने के बाद सिंपली एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है आवेदन की स्थिति या आवेदन प्रिंट, तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो बहुत सारा ऑप्शन खुल के आ जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे ऊपर की ओर और यहाँ पर देखिए दोस्तों नीचे लिखा हुआ है पीएम किसान अस्वीकृत आवेदन सूची, तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक, तो सिंपली आपको अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आप अपना ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों बगल में लिखा हुआ शो, तो सिंपली हम इस पर टाइप करेंगे। जैसे ही टाइप करेंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सभी किसानों का डिटेल खुल के आ गया है। तो इस लिस्ट में आप भी अपना नाम चेक कर सकते हैं और आप पता कर सकते हैं कि आपका रिजेक्ट किस कारण से हुआ है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल से पता कर सकते हैं कि Rejected List में आपका नाम है या नहीं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। Thank you.